Hello everyone, welcome to my channel Sonam's Lifestyle. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे ही होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको झटपट til k ladoo बनाने की recipe बताने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैंने 250 ग्राम सफ़ेद तिल ले लिया है और इसे मैं एक कढ़ाई को हीट करके और उसके बाद बिना किसी ऑयल के इसे भून लूँगी लो फ्लेम पे। आपको तेज़ फ्लेम नहीं रखना है, हाई फ्लेम नहीं रखना है, नहीं तो आपका जो तिल है वो जल जाएगा। इसे गोल्डन ब्राउन होने तक के आपको इसे भून लेना है। और इसमें जो जो इंग्रेडिएंट इस लड्डू में पड़ेंगे वो देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने सूखा नारियल का पाउडर बना लिया है, आप इसे रेडीमेड भी ले सकते हैं। और यहाँ पे मैंने 100 ग्राम चीनी ली है, उसे मैंने पीस लिया है और 100 ग्राम यहाँ पे मैंने सूखा नारियल का पाउडर लिया है। तो ये जो इंग्रेडिएंट है वो लड्डू में मैं डालने वाली हूँ। तो दोस्तों देख लीजिए, कुछ इस तरीके से आपको भुनना है। तो इसी तरह आपको चलाते रहना है, छोड़ना बिल्कुल नहीं है, नहीं तो आपका जो तिल है वो जल सकता है। और एक पॉपिंग साउंड आएगी तो इससे आपको पता चलने लगेगा कि आपका जो तिल है वो भुनकर रेडी हो गया है। तो इसे गोल्डन ब्राउन होने तक के आपको भून लेना है। तो देखिए, जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारा जो तिल है वो भुनकर रेडी हो गया है और अब हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद इसमें से थोड़ा सा तिल निकालकर हम एक ग्राइंडर जार में डालकर इसे हल्का दरदरा इसे पीस लेंगे। तो ये देखिए, ठंडा होने के बाद मैंने एक ग्राइंडर जार में इसे डाल दिया है। इसमें सफ़ेद सफ़ेद लगा हुआ है, तो आप ये मत सोचिएगा कि ये गंदा है। इसमें मैंने पहले चीनी को पीसा था तो इसलिए ये उजला था। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने दरदरा तिल को पीस लिया है। तो कुछ इस तरीके से आपको इसे पीस लेना है, फाइन पाउडर आपको नहीं बनाना है। और यहाँ पे मैंने खोया बनाने के लिए लगभग एक लीटर दूध को गैस पे चढ़ा दिया है। आप चाहे तो रेडीमेड खोया भी बना सकते हैं। गाइज़, यहाँ पे मैं एक बर्तन में जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं लड्डू बनाने के लिए उन सभी को मिक्स कर लूँगी। तो ये जो तिल हमने भुना था वो खड़ा खड़ा जो तिल है वो लिया है मैंने। उसके बाद जो तिल मैंने पाउडर बनाया था, हल्का दरदरा पीसा था, उसे मैंने लिया है। इसके बाद मैं यहाँ पे पीसी हुई चीनी लूँगी, ये लगभग 100 ग्राम चीनी है। इसके बाद आपको यहाँ पर लेना है नारियल का जो पाउडर मैंने बनाया है घर पे, वो आपको लेना है। आप रेडीमेड नारियल का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से। और इसके बाद अगर आपके पास ड्राई फ्रूट्स हैं जो भी अवेलेबल, तो आप ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। यहाँ पे मैं बादाम लूँगी और सभी को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। बादाम लूँगी हल्का कटा हुआ, फाइनली चॉप्ड बादाम है। और यहाँ पे मैंने इलायची का पाउडर लिया है, इसे मैंने घर में ही कूट लिया है। आप रेडीमेड इलायची का पाउडर ले सकते हैं। इन सभी इंग्रेडिएंट्स को एक साथ डाल के आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है, कुछ इस तरीके से। तो गाइज़ मैंने इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है सभी इंग्रेडिएंट्स को एक साथ। और ये देखिए हमारा जो दूध है वो भी बॉईल होने लगा है। आपको इसे समय समय पर चलाते रहना है। लो फ्लेम पे आपको खोया तैयार करना है, हाई फ्लेम पे नहीं, नहीं तो आपका खोया जल जाएगा। तो देखिए दोस्तों हमारा जो खोया है वो बनकर रेडी हो गया है। और जितने भी इंग्रेडिएंट्स हमने मिक्स किए थे लड्डू बनाने के लिए वो सभी को हम इस खोया में अच्छे से डालकर मिक्स कर देंगे। कुछ इस तरीके से आपको इसे मिक्स कर लेना है। बहुत अच्छे से आपको इसे मिक्स करना है। आप अगर आपका मन है तो आप इस मिक्सचर में एक चम्मच घी भी डाल सकते हैं, काफ़ी अच्छा स्वाद आएगा। तो ये हमारा मिक्सचर रेडी है लड्डू बनाने के लिए। और लड्डू बनाने से पहले आपको अपने हाथों पे थोड़ा सा घी लगा लेना है, ताकि जब आप इस मिक्सचर को अपने हाथ में लगाएं तो ये मिक्सचर आपके हाथों में चिपके नहीं। आपको इस तरह से छोटे-छोटे पोर्शन लेकर कुछ इस तरीके से आपको लड्डू बना लेना है। देखिए कितना अच्छा लड्डू बनकर रेडी हुआ है। तो आप अपने अनुसार छोटा या बड़ा किसी भी शेप का लड्डू बना सकते हैं, साइज़ का बना सकते हैं, बड़ा छोटा जो भी है मन आपका वो बना सकते हैं। और इसी तरह से मैं सारे मिक्सचर से लड्डुओं को प्रिपेयर कर लूँगी और हमारा लड्डू कुछ इस तरीके से तैयार हो जाएगा। दोस्तों ये जो लड्डू है ये आप एयर टाइट कंटेनर में ठंडे होने के बाद रख सकते हैं। बहुत ही यम्मी लगता है, tasty लगता है। एक तो इसमें खोया डाला है इसलिए टेंशन नहीं है आपको कि आपके लड्डू कड़क बनेंगे। बहुत ही सॉफ्ट लगते हैं, बहुत ही हेल्दी हैं आपके बच्चों के लिए, आपके लिए। ड्राई फ्रूट्स है, खोया है, तिल है, ये सभी हमारे हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिशियल होते हैं। ठंडे के दिन में ये आपके बॉडी को गर्म रखते हैं, तो अपने बच्चों को आप ये आराम से दे सकते हैं। मुंह में घुल जाने वाला, झटपट तैयार हो जाने वाला ये लड्डू है। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपने एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि आज की ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रही होगी। वीडियो अगर पसंद आती है तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलती हूँ ऐसे ही वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए bye bye, see you soon and love you all.